नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, INS vikrant को indian navy को सौंपने के बाद भारत अपने तीसरे युद्धपोत यानी वारशिप को तैयार करने में जुट गया है और इस जंगी जहाज और फाइटर जेट कैरियर का नाम है INS VISHAL, जो INS vikrant से 45% बड़ा है और कई गुना शक्तिशाली भी है। जब से चीन का हिंद महासागर में दखल बढ़ा है, तभी से भारत को दो से अधिक युद्धपोत की जरूरत पड़ी है और इसीलिए INS VISHAL का निर्माण शुरू कर दिया गया है। और INS VISHAL भारत का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है। यह देश का दूसरा स्वदेशी जंगी जहाज होगा। इसे indian navy के कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा बनाया जा रहा है। और यह INS VISHAL aircraft carrier INS Vikrant और आईएनएस विक्रमादित्य से भी विशाल और पावरफुल होगा। वही INS VISHAL पैंसठ हजार टन वजनी होगा। इसी के साथ यह भारत का सबसे बड़ा और भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। फिलहाल मौजूदा INS विक्रमादित्य और INS vikrant पैंतालीस हजार टन वजनी हैं, जहां INS विक्रमादित्य और INS vikrant में 30 से 35 फाइटर जेट ले जाने की क्षमता है। वही INS VISHAL 55 से 60 एयरक्राफ्ट कैरियर तैनात करने की क्षमता वाला एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। तो दोस्तों, क्या है INS VISHAL प्रोजेक्ट और भारत को इसे बनाने की जरूरत क्यों है और कब तक ये INS VISHAL aircraft carrier बनकर तैयार होगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखें। तो चलिए बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, 2012 में ही INS VISHAL के डिजाइन स्टेज का काम नेवी के नेवल डिजाइन ब्यूरो ने शुरू कर दिया था और शुरू में नेवी की योजना डिजाइनिंग के लिए किसी देश की मदद नहीं लेने की थी, लेकिन बाद में इसके लिए रूसी एयरक्राफ्ट के डिजाइन की मदद लेने का फैसला लिया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक 2013 में नेवी ने INS VISHAL पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम यानी ईमाल्स लगाने के लिए अमेरिकी सरकार से संपर्क किया था और 2015 में ओबामा के राष्ट्रपति रहने के दौरान अमेरिका ने कहा था कि वो भारत को ईमाल्स और अन्य टेक्नोलॉजी बेचने के पक्ष में है। और 2015 में ही INS VISHAL की डिजाइन के लिए नेवी ने चार देशों ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और रूस की डिफेंस कंपनियों से संपर्क साधा। नेवी ने इन कंपनियों से वारशिप की टेक्निक और लागत से जुड़ी जानकारी मांगी थी और अगस्त 2015 में भारत और अमेरिका ने INS VISHAL की डिजाइनिंग और डेवलपमेंट के लिए एक ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप बनाया और अक्टूबर 2017 में राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने INS VISHAL के लिए ईमाल से जुड़ी टेक्नोलॉजी भारत को देने की मंजूरी दे दी। और दिसंबर 2018 में नेवी चीफ सुनील लांबा ने कहा था कि वहीं विक्रांत और विक्रमादित्य में प्लेन की लॉन्चिंग लैंडिंग के लिए एस्टोबार लॉन्च सिस्टम का इस्तेमाल होता है और किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर का रनवे आम एयरपोर्ट के रनवे की तुलना में बहुत छोटा होता है, इसलिए वारशिप से प्लेन के टेक ऑफ़ के लिए दो तरह के डेक बनाए जाते हैं। एक होता है स्की जंप टेक ऑफ़, जैसा कि आपने देखा होगा कि विक्रमादित्य हो या विक्रांत, उसका डेक आगे थोड़ा उठा होता है, ये करीब 12 से 14 डिग्री उठा हुआ होता है। दरअसल दोस्तों, रनवे का ये उठान छोटे रनवे से लड़ाकू विमान को ऊपर की ओर उड़ने का पुश देता है और इस तरह के छोटे रनवे से उड़ान भरने को स्की जंप टेक ऑफ़ कहते हैं। और इस सिस्टम को एस्टोबार यानी short take off but arrested recovery system और इस टेक ऑफ़ को शॉर्ट टेक ऑफ़ भी कहते हैं। वहीं इस एस्टोबार सिस्टम की खामियां यह है कि इस टेक्निक से विमान उड़ तो सकता है, लेकिन ज़्यादा भारी और भारी भरकम हथियारों से लैस विमानों को उड़ाया नहीं जा सकता और इस सिस्टम में विमानों के उड़ने की फ्रिक्वेंसी भी कम रहती है। वहीं कैटापुल्ट टेक ऑफ़ में सपाट डेक पर प्लेन का take off catapult take off कहलाता है और इसमें प्लेन को जहाज़ से टेक ऑफ़ के लिए कैटापुल यानी गुलेल जैसी टेक्निक का इस्तेमाल करके प्लेन को पुश किया जाता है और इस टेक्निक से प्लेन को एक गुलेल जैसे सिस्टम के ज़रिए लॉन्चिंग के लिए ज़रूरी एनर्जी दी जाती है। इसे CATOBAR यानी catapult arrested take off but arrested recovery system कहते हैं। वहीं कैटापुल्ट टेक ऑफ़ का इस्तेमाल ज़्यादातर अमेरिकी वारशिप में होता है और इसी सिस्टम का इस्तेमाल INS विशाल में किया जाना है। वहीं प्लेन की जहाज़ के डेक पर लैंडिंग के लिए एक खास टेक्निक का इस्तेमाल होता है, जिसमें जहाज़ के डेक पर मज़बूत तार और हुक लगे हुए होते हैं। फाइटर प्लेन को लैंडिंग के समय तार में लगे हुए हुक में से एक में अपने हुक को फंसाना होता है, इससे तार खिंच जाते हैं और प्लेन रुक जाता है। इसी को अरेस्टेड रिकवरी सिस्टम कहते हैं और भारत समेत दुनिया के सभी वारशिप में प्लेन की लैंडिंग के लिए इसी टेक्निक का इस्तेमाल होता है। वहीं INS विशाल में CATOBAR सिस्टम के इस्तेमाल के लिए पहले न्यूक्लियर पावर के इस्तेमाल की बात थी, लेकिन खर्च घटाने के लिए अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेक्निक का इस्तेमाल किया जाना है और भारत ने इसके लिए एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम यानी ईमाल्स की टेक्निक अमेरिका से खरीदी है। वहीं भारत को INS विशाल के रूप में अपना सबसे बड़ा युद्धपोत बनाना चीन की आक्रामकता को देखते हुए बेहद ज़रूरी है। अब आप लोगों का क्या कहना है INS विशाल के ऊपर, कमेंट में ज़रूर बताएँ और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।